जिन्दाबाद कंग्रेश पर्टी जिन्दाबाद सुकूँ जिन्दाबाद कंग्रेश ठाकर जिन्दाबाद पैनलेवी मेरा साथ दिया और आज मैं इस तबती हुई दूम में आपका फिर से धन्यवाद करती हूँ और मैं इस देभूमी का जहां पर मैं हम आप सब बैठे हैं खड़े हैं बिशब दरोहर मैं इसको भी नमन करती हूँ आपका सबका अविनंदर करती हूँ धन्यवाद करती हूँ कि आज आपने मेरे भाई बेनों ने मुझे विधान सभा के अंदर जाने का मौका दिया मैं आपको ये भी बताना चाहती हूँ कि मैं विधान सभा में मैं नहीं पहुँची विधान सभा में 25 साल से जो मेरा मैईक के कशित्तर था देहरा वो पहुँचा आप पहले पहुंचें विधार सभा के अंदर मैं बाद में पहुंची आपको गर्म महसूस करना चाहिए गर्म महसूस होना चाहिए कि आप अब कि सीएम साहब के एक पार्ट बन गए मतलों कि जब से मैं यहां से आज 15-20 दिन हुए है मैं रिजल्ट निकला तेरा तारी को और मैंने ओध ली है बाइस तारी को तो इस दोरान जब तक मैं शिमला पे थी और मैं आपको एक बात और भी बताना चाहती हूं कि सुभागे है जो कहते भगवान करता वो अच्छा करता है हम चाहते कुछ है उसकी रजा कुछ और होती है तो मैं आपको बताना चाहती हूं कि यह जो सब एपिसोड हुआ जो सरकार को गिराने का श्रियंतर रचा गया या जो भी यह जो एपिसोड हुआ उन्होंने अस्तीफा दिया पूरो बिधाइक जी ने उसमें आपका सुभागे शिपा हुआ था सुभागे इसलिए था कि आपने इमानदारी से अपना बोड देते रहे पच्ची साल से और आपके साथ शल होता रहा कि यह एक टूरिस्ट प्लेस बने और मेरी भेंड ने अभी पूर प्रधान ने बात रखी थी कि यहां रोजगार के साधन कभी पैदा होगे जब इसका जिनो अधार होगा इस मंदिर का तो मैं आपके साह बीच में बताना चाहती हूं कि मैं इस चीज के लिए पिछे नहीं हटूंगी और मैं इस एक दो साल के अंदर यहां जो है काया कल्प जो है बदला जाएगा जो भी मेरे से कोशिश होगी जो भी कोशिश होगी मैं सी मसातर गया को कोशिश होगी मैं अपनी पूरी कोशिश करूगी कि इस गाउं का उधार हो और जो मंदिर हमारा इतना पुराना मंदिर है तो इसका भी इनकी बहुआन की किरपा से ही होगा और यहां पर हमारे युवा बच्चों के लिए यहां के लोगों के लिए कोई रोजगार का सादन प इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राइम पेज हिमाचल.केसरी